नमस्कार सभी भाइयों को, अगर channel पर आप नए हैं तो channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपको एक यूनिक तरीका बता रहा हूँ। जो लोग भी फार्म पे नई बकरियां ला रहे हैं वो लोग बहुत परेशान है कि सर बकरियां फार्म पे आने के बाद सेट नहीं होती रही है, खा नहीं रही है, मैं बहुत परेशान हूँ। तो कोई बड़ी विशेष काम नहीं करना, आपकी छोटी ही एक मदद मैं करना चाहता हूँ, क्योंकि हर वीडियो में कुछ ना कुछ मैं ऐसा लाता हूँ जिससे आप लोगों को प्रॉफिट होता है। तो आज भी एक फ़ायदे वाली बात बता रहा हूँ। जब भी आप गाँव से बकरी ले रहे हैं, मार्केट से ले रहे हैं, तो कुछ बातों का ध्यान रखना है। और कुछ बात ये है कि आप लोग जो राजस्थान वाजस्थान की या दूर से बकरी ला कर बेचते हैं घुमा घुमा कर आके मेले में, तो वहाँ से बकरी ना ले लें, क्योंकि मेरे पास जितने भी फ़ोन आते हैं सभी में यही कहा जाता है कि सर हम यहाँ से बकरी लाए थे, मंडी वाली है, राजस्थान वाली है, सभी की सभी मर गई, जो आई तो मरी थी हमारे फार्म पे, जो पहले साल रेट थी वो भी मर गई। तो खरीदने से पहले आप लोग ध्यान दें, आप बकरी कहीं से लें, नज़दीकी से लें और वैक्सीनेटेड लें, पहली बात। दूसरी, सेट कैसे करना है बकरी को। ये आप देख रहे हैं हमारे फार्म पे थोड़ी गंदगी दिख रही है, शाम का समय है, लेकिन ये गंदगी नहीं है। या जो खेत में से निकाला जाता है घास वास, इसको हम काट नहीं सकते हैं, लेकिन बकरियों के सामने हम दोपहर में डाल सकते हैं। जो चारा कटिंग मशीन होती है उसमें नहीं काट सकते, तो मिट्टी लगा रहता है जड़ में, तो जड़ को काट के निकालने में दिक्कत होगा। तो ऐसे ही आता है तो डाल देते हैं। इसमें कुछ मटर के आपके छिलके हैं, मटर की जो टहनी है पूरी वो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मटर है, बंगला है, देख रहे हैं। कई लोग कहेंगे सर इसमें मिट्टी नहीं लगा है, नीचे से बकरियां खाएगी तो नुकसान करेगा। तो जो बकरी चरने भी जाती है वो भी मिट्टी वाला चारा थोड़ा बहुत खाती है, ठीक ना। तो ऐसे बकरी जो मिट्टी लगा होता है वो नहीं खाती, इस बात को भी ध्यान रखें। ये सूखा हुआ चारा है, जैसे मतलब कि नमी में, जैसे क्या होता है शीत में अगर ला कर डाल देंगे आप, सुबह में आप गए खेत में से लाए, उसमें पानी लगा है, डालेंगे तो मिट्टी चिपक जाएगा, लेकिन इसमें मिट्टी नहीं चिपकेगा क्योंकि हम लोग दोपहर में डालते हैं। पहला आपको काम यही करना है कि दोपहर के समय में हमेशा पेड़ के पत्ते, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमारा है पेड़ एक, देख रहे हैं, ये पकड़ी का बोलते हैं या पाकड़ का पेड़ बोलते हैं, हमने पूरा काट कर इसको छांट दिया था। जितना आपको दिखाई दे रहा है सब नए पन क्या है। उधर आम है, अमरूद है, ठीक ना, गुल्लर है, तो पीपल है, या फिर जो भी पत्ते जैसे कि दुधारू पेड़ होते हैं, जैसे गुल्लर हो गया, कटहल हो गया, पीपल हो गया, ठीक ना, पाकड़ हो गया, इन सब के पत्ते का लेवल आपको करना है। कितने दिन तक? पंद्रह दिन तक। पंद्रह दिनों तक आपको दोपहर के समय में हमेशा आपके फार्म पे दोपहर के समय में पत्ते डालना है। और इस समय हम लोग देखिए बकरियों को क्या दे रहे हैं। हमारी तो बकरी सेट है, मैं देसी वाले फार्म पे खड़ा हूँ, अपने अपना बर्बरी वाला फार्म पे नहीं खड़ा हूँ। तो सुबह में हम लोग भूसा का सन्नी दिए थे, ठीक देख रहे हैं, इसमें जो नीचे का पार्ट होता है भूसे का, वो बकरी नहीं खाती है। उसके बाद मक्का जो हमारे खेत में तैयार हो चुका है, मक्का देख रहे हैं, मक्के का जो है ये खा रही है बकरियां। तो मक्के में भी ये सब छोड़ देती है, बड़ा वाला जो रहता है ना, तो इसको मक्के वाला में भी बकरी छोड़ देती है। उधर देखिए बच्चे भी खा रहे हैं, वो भी मस्त है।
तो शाम के समय, सुबह शाम को आपको भूसे की सनी बनानी है। भूसे की सनी में आपको 50 परसेंट हरा चारा, 50 परसेंट सूखा चारा ऐड करना है। मतलब कि एक खांची अगर आप ले रहे हैं भूसा तो एक खांची उसमें हरा चारा, साथ में पर बकरी 100 से 150 ग्राम। नई बकरियों को ज्यादा दाना नहीं खिलाना है कभी भी। नई बकरी अगर फार्म पे आपकी आ रही है तो उसको दाना नहीं देना ज्यादा। तो 100 से 150 ग्राम पर बकरी के हिसाब से उसमें दर्रा मिला दें, हल्का गीला करना है, ज्यादा गीला नहीं करना है, सूखा ही रहे, उसमें दाना डाल दीजिए। तो सुबह शाम आपको क्या करना है, 50 परसेंट हरा चारा, 50 परसेंट सूखा चारा मिक्स करके देना है, साथ में 100 से 150 ग्राम पर बकरी दाना देना है। उसके बाद जैसे पाँच दिन हो गया, उसके बाद 200 से 300 ग्राम दाना कर दिए, तो दो चार दिन बाद ही दाना धीरे धीरे बढ़ाना है। ये तो काम करना है। दोपहर में पेड़ के पत्ते जो हमने बताए हैं, पीपल, गुल्लर, पड़, पकड़ी, ठीक ना, अमरूद, जामुन, साथ में आप नीम होता है, नीम का डाल दिए, कटहल मिल गया उसको डाल दिए, तो ये पत्ते दोपहर में डालेंगे। इससे क्या होगा, बकरी का पेट भरा रहेगा, बिल्कुल बकरी जो है आपकी दुबली नहीं होगी। कई बार बकरी दुबली हो जाती है तो वो नहीं होगा। दोपहर में थोड़ा बहुत खा लेगी और शाम के समय जो डाले हैं वो धीरे धीरे उठाएगी। आप सोच रहे हैं कि पहले दिन हम सनी बना के डालेंगे उसी दिन से बकरी खाने लगेगी, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा समय लगी हो, दो दिन चार दिन, उसके बाद धीरे धीरे वो उठाना शुरू कर देगी। शुरू में तो चराई वाली बकरी बहुत बोलती भी है फार्म पे। और साथ में आप अगर ऐसा लग रहा है कि किसी बकरी को सर्दी जुकाम बुखार है तो उस कंडीशन में मेलोनेक्स प्लस नाम का एक बोलस आता है, मेलोनेक्स प्लस 20 से 30 किलो वजन है तो एक का चार टुकड़ा कर लीजिए। मेलोनेक्स प्लस पशु का दवा है और जहाँ पे पशुओं का दवा मिलता है वहां मिलेगा, ठीक ना। मेलोनेक्स प्लस नाम लिख दूंगा और उसको लाकर एक का चार टुकड़ा करना है। और ये बकरी आपको दिख रही है, इसमें जितनी ये वाली है, चाहे वो, वो और इसमें ये है, तो ऐसी बकरी अगर आपके फार्म पे है तो आपको चार टुकड़ा करने के बाद एक टुकड़ा सुबह शाम दे देंगे। हल्का फुल्का अगर सर्दी जुकाम बुखार की समस्या है जिसकी वजह से नहीं खा रही तो वो भी सही हो जाएगा। और साथ में धीरे धीरे दस दिन तक लग जाएगा, दस दिनों तक लगेगा उसमें चारा और उठाने में। लेकिन दोपहर में पेड़ के पत्ते डालेंगे, इससे बकरी आपकी दुबली नहीं होगी। इस बात को ध्यान रखें और ऐसा करते हैं तो आपकी बकरी सेट भी हो जाएगी।